हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। आज हम लाए हैं सेट नंबर फाइव 2023 348 सीके का पेपर। पिछले जितने भी सेट हैं आपको प्लेलिस्ट पर मिल जाएंगे। ऐसे ही लगातार वीडियो upload होते रहेंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे आप। फायदा इसका ये है बच्चा कि आपको इससे ये पता चलता है कि कौन से सन में कौन से सेट में कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कौन से ऐसे topic हैं जहां से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। ये बहुत बड़ा सा एक गेस करने का तरीका होता है, इससे हमें topic की इंपॉर्टेंस पता चल जाती है। और दो से तीन मिनट का video है, हम बार बार देख सकते हैं ताकि ये हमारे दिमाग में सेट हो जाए चीज़ें। और बाय the way ऐसा हुआ हो कि ये चीज़ें रिपीट वे पर पूछी जाएं तो आपको तुरंत समझ में आ जाए। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं सेट नंबर फाइव दो हज़ार तेईस तीन सौ अड़तालीस सीके का पेपर। पहला क्वेश्चन पूछा गया, कौन सा एंजाइम डीएनए को विशिष्ट स्थानों पर काटता है? तो ये एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम होता है। बहुत सारे बच्चे जल्दबाजी में बोल देते हैं एक्सोन्यूक्लिएज। एक्सो और एंडो बच्चा बेटा इन दोनों में क्या होता है, अंतर होता है। और एंडो का मतलब होता है अंदर से, एक्सो का मतलब होता है बाहर से। जब हम डीएनए को काट रहे हैं बच्चा तो डीएनए के खंडों को हम काट रहे हैं। ध्यान से देखो, ये मैंने क्या बना दिया, ये मैंने डीएनए बना दिया और यहां पर मैंने बॉन्डिंग बना दी। जब हम इसको कट करते हैं तो इस बॉन्डिंग को कट करते हैं, ना कि इस डीएनए को कट करते हैं। इस चीज को आपको याद रखना है, इसीलिए अंदर से कटता है, इसीलिए तो इसको बोलते हैं एंडोन्यूक्लिएज। इस बात पर विशेष ध्यान दें, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। पूछा गया एलन के नियम के अनुसार, अब एलन कोचिंग वाली नहीं, एक कोचिंग भी है एलन के नाम से, तो वहां पर आप नहीं जाएंगे कि उनका नियम कोई आ गया होगा, उनका नियम नहीं बच्चा, एक साइंटिस्ट का नाम है एलन। एलन के नियम के अनुसार ठंडी जलवायु में रहने वाले स्तनधारियों में सामान्यता होती है। तो वैसे तो इनका एक रूल है, इन्होंने कहा क्या था ना, इन्होंने बड़ा ही प्यारा सा रूल दिया जो कि आपको आज पता भी होगा। इन्होंने कहा कि थोड़ा थोड़ा हम समझते भी जाएंगे, यही तो फायदा है MCQ पढ़ने का। अब अगर टिक ही करना है तो आप आंसर भी देख सकते हैं डायरेक्ट, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं, आपको समझना भी है और आपके साथ साथ छोटे छोटे क्वेश्चन भी तैयार करने हैं कि अगर MCQ बन सकता है तो हो सकता है कि ये शॉर्ट आंसर में भी आ जाए। एलन ने क्या बताया था बेटा, एलन ने बताया कि जो जीव जंतु ठंडे जगह पर रहते होंगे, तो क्योंकि आपको पता है कि हीट लॉस होती रहती होगी, तो हीट लॉस के लिए उनके मुंह हो गए, उनका नाक हो गया, उनका कान हो गया, ये जितने भी छेद होते हैं बहुत ही छोटे छोटे होते हैं ताकि कम से कम हीट लॉस हो सके। जबकि बाहरी जंतु जैसे कि जो गर्म देश, जो आप कह सकते हैं गर्म स्थानों पर रहने वाले जंतु होते हैं, उनमें ये छेद बड़े होते हैं। इन्होंने इस चीज को बताया था। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन में ध्यान दीजिएगा, बहुत ही ध्यान से क्वेश्चन पढ़िए। यहाँ पर पूछा गया सामान्यता, तो सामान्यता है कि छोटे अंग और शरीर के उपांग, यानी सामान्यताएं क्या है, हम भी भैया छोटे होते हैं और शरीर के उपांग भी लगभग लगभग सेम ही हम लोगों के पाए जाते हैं छोटे।
तो एक अलग बात हो गई, लेकिन अगर रूल पूछा जाता तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है ठंडे क्षेत्रों के जंतुओं के कान व पाद छोटे होते हैं, यही एलन का नियम है, मैंने यहाँ पर लिख दिया है। इसको आप नोट डाल सकते हैं, अगर आप लिख रहे हैं तो नोट डाल के भी अपने पास लिख के रख सकते हैं। आई होप ये चीज समझ में आ गई होगी आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। पूछा गया मेंडल के द्विसंकरण क्रॉस का फीनोटाइप, ये जरूर पढ़ लिया करो कि फीनोटाइप पूछा जा रहा है कि जीनोटाइप पूछा जा रहा है। तो दो संकरण क्रॉस का पूछा गया है तो नौ अनुपाते तीन अनुपाते तीन अनुपाते एक होगा। और यहीं पर एक चीज और याद रखो कि अगर एक संकरण का पूछा जाएगा फीनोटाइप अनुपात तो तीन अनुपाते एक होगा। और एक बेटा एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि एक संकरण क्रॉस, दो संकरण का तो जीनोटाइप कभी नहीं पूछा जाता है, लेकिन अगर हम बात करते हैं किसकी, लेकिन अगर हम बात करते हैं एक संकर क्रॉस की, तो एक संकर क्रॉस में कभी-कभी जीनोटाइप भी पूछा जाता है। क्या पूछा जाता है? जीनोटाइप भी गुमराह करने के लिए पूछा दिया जाता है, वो होता है एक अनुपाते दो अनुपाते एक। इसको आप याद रखेंगे। फिनोटाइप तो तीन अनुपाते एक होता है, लेकिन जीनोटाइप एक अनुपाते दो अनुपाते एक होता है। ये एक संकरण क्रॉस की बात मैंने बता दी है एक्स्ट्रा, क्योंकि यहां से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि लास्ट क्वेश्चन भी है। पूछा गया कि टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का स्रावण होता है तो लीडिंग सेल से बच्चा होता है, और सर्टोली सेल से भी एक हार्मोन निकलता है, आप कह सकते हैं कि नियंत्रित होता है, वो है एफ एस एच। इसको आप जरूर याद रखिएगा, बच्चों को कंफ्यूजन भी हो जाता है। इसका आंसर जो होगा, टेस्टोस्टेरोन कहां से निकलता है, तो भैया लीडिंग सेल से निकलता है, ये चीज थी, ठीक है। आई होप ये चीजें समझ में आ रही होंगी, ये क्वेश्चन आपको समझ में आ रहे होंगे, एक्सप्लेनेशन समझ में आ रहा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप कमेंट करके जरूर बताएं कि सर हाँ वीडियो समझ में आ रहा है। चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले समय में आपको सारे वीडियो मिलते रहें। हालांकि आपकी कमेंट हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सब्सक्राइब हमारे लिए मैटर नहीं करता है। ओके, तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर पर। Thank you so much for watching. Playlist जरूर चेक कर लें, आने वाले जितने भी सेट हैं और पिछले जितने सेट हो चुके हैं सब आपको प्लेलिस्ट पर अवेलेबल मिल जाएंगे। Thank you.